Hello and welcome to fun learning. जैसा कि हम थ्रोइंग इवेंट के बारे में पढ़ रहे हैं, आज की वीडियो में हम Discus throw के बारे में पढ़ेंगे, इसके रूल, measurement के बारे में सारी चीज़ें हम अच्छे से इस वीडियो में पढ़ेंगे। और अगर कोई भी डाउट होता है, कोई भी क्वेरी अगर आपकी होती है तो आप मुझसे सोशल मीडिया पर इन आईडीज़ के द्वारा जुड़ सकते हैं। इन सब का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए अब देखते हैं सबसे पहले इसका जो सेक्टर है वो किस तरीके से बनाया जाता है। जैसा हमने पिछली वीडियो में शॉटपुट के सेक्टर बनाना सीखा था, वैसे ही इसका सेक्टर भी सेम ही बनेगा। इसमें भी हम एक सर्कल पहले ड्रॉ कर लेंगे इसका, लेकिन जो डायमीटर होता है वो होता है 2.50 मीटर का। जो हमने शॉटपुट में पढ़ा था वो होता था 2.135 मीटर का शॉटपुट का जो डायमीटर होता है वो होता है, लेकिन जो डिस्कस का सर्कल बनता है वो थोड़ा सा बड़ा बनता है शॉटपुट के कंपैरिजन में। तो इसका डायमीटर 2.50 मीटर होता है, तो इससे हम इसका रेडियस निकाल लेंगे। इसको दो से डिवाइड कर दिया तो ये निकल गया 1.25 मीटर। तो हम क्या करेंगे, 1.25 मीटर के एक मेजरिंग टेप निकाल कर एक सर्कल हम मार्क कर लेंगे सबसे पहले। तो सर्कल मार्क करने के बाद हमें एक स्ट्रेट लाइन चाहिए सेक्टर लाइन को मार्क करने के लिए। तो स्ट्रेट लाइन मार्क करने के लिए हमको क्या करना होता है, तीन चार पाँच का फार्मूला हम यहाँ पर लगा देंगे। हम सेंटर पॉइंट से एक चाप लगा देंगे तीन मीटर की इस तरफ को, चार मीटर की हम इस तरफ को लगा देंगे। फिर हम यहाँ इस पॉइंट से, ठीक है, यहाँ पर इस पॉइंट पे हम मेजरिंग टेप रखकर पाँच मीटर की टेप निकालकर यहाँ पर एक चाप लगा देंगे और इसको मिला देंगे। तो ये हमारे पास इमेजिनरी लाइन निकल जाएगी। 18.84 मीटर तक हम इसको ड्रॉ कर देंगे। फिर हम इसके बाद 6 मीटर इस तरफ को और 6 मीटर इस तरफ को निशान लगा देंगे, ठीक है, इस तरीके से। और फिर यहाँ इस पॉइंट से, सेंटर पॉइंट से हम 19.77 मीटर के डिस्टेंस पर मार्क लगा देंगे और ये इस तरीके से हमारी एक सेक्टर लाइन निकल जाएगी और दूसरी भी इस तरीके से हम मार्क कर लेंगे। और इसमें भी सेक्टर का जो एंगल रहेगा 34.92 डिग्री का ही रहेगा, जैसा शॉर्टपुट में भी हमारा सेम ही था। और यहाँ पर सेंटर लाइन को एक्सटेंड कर देंगे तो ये इंडिकेटर लाइन 75 सेंटीमीटर की रहेगी और सर्कल पे पूरा हमारे रिम लगी रहती है जो कि 6 एम एम की रहती है। और लाइनों की विड्थ कितनी होती है, पाँच सेंटीमीटर, जो कि इंक्लूड नहीं होती है मार्किंग में, एक्सक्लूड होती है।
और उसके बाद एक Discus cage लगा रहता है डिस्कस में। ये सेफ्टी रीजन की वजह से इस तरह का केज लगा रहता है। और ये जो केज है कुछ इस तरह से डिज़ाइन किया जाता है, बनाया जाता है कि ये दो केजी की डिस्कस जो कि 25 मीटर पर सेकंड की दर से घूमते हुए अगर आए तो इसको वो स्टॉप करने की क्षमता रखे, रोकने की क्षमता रखे। और ये जो केज रहता है ये एक तरफ से ओपन रहता है, ये यू शेप में बनाया जाता है, ठीक है, यू शेप का ये होता है। और जनरली इसका जो नेट रहता है ये सिंथेटिक फाइबर्स का या फिर स्टील की वायर का ये बना रहता है। और इसकी जो विड्थ और हाइट कितनी रहती है, यहाँ आप देख सकते हैं इमेज में, इसकी जो हाइट रहती है वो फोर मीटर की होनी चाहिए, ठीक है। और इसकी जो विड्थ यहाँ से यहाँ तक इसकी जो विड्थ रहती है वो होती है छः मीटर की। और सेंटर पॉइंट से लेकर इसका डिस्टेंस यहाँ तक रहता है सात मीटर का। फिर है इसमें डिस्कस। अब डिस्कस की measurement देखते हैं। इसमें देखिए कुछ इस तरीके की डिस्कस यूज होती है जो कि लकड़ी की बनी रहती है। इसका ये वाला पार्ट आप देख सकते हैं लकड़ी का बना हुआ है, लेकिन जो साइड वाला भाग है और ये बीच वाला भाग है ये मेटल का बना रहता है। यहाँ पे देखिए साइड में भी इसमें रिम लगी रहती है, मेटेलिक रिम होती है। और इस डिस्कस की measurement मेंस और वीमेंस के लिए अलग अलग रहती है। इसमें मेंस के लिए दो किलो की डिस्कस यूज़ की जाती है और वीमेन के लिए एक किलो की। और इसका डायमीटर देखिए 219 mm से लेकर 221 mm के बीच में रहता है मेंस के लिए, और वीमेंस के लिए 180 से लेकर 182 mm। और इसके जो मेटल हेड है, मेटल हेड का डायमीटर कितना रहता है, ये रहता है 50 से 57 mm और वीमेन के लिए भी 50 से 57 mm इसका मेटल हेड का डायमीटर रहता है। अब देखिए इसकी मोटाई कितनी होती है, जो बीच में से डिस्कस होती है वो थोड़ी सी मोटी होती है। मेंस के लिए देखिए 44 से लेकर 46 mm और वीमेंस के लिए 37 से लेकर 39 mm के बीच में बीच में से इसकी मोटाई रहती है डिस्कस की। और किनारों से इसकी मोटाई कितनी रहती है, यानी कि इसकी रिम कितनी होती है, 12 से 13 mm की इसकी थिकनेस रहती है यहाँ किनारों से, ठीक है। वीमेंस के लिए भी सेम 12 से 13 mm। है डिस्कस कितने तरीकों के होते हैं, या तो ऐसा बोल सकते हैं कितने स्टाइल होते हैं डिस्कस को फेंकने के लिए। अब इसमें एक तो रहता है स्टैंडिंग थ्रो, एक होता है रोटेशनल थ्रो। अब स्टैंडिंग थ्रो में आप जैसा इन इमेज में देख सकते हैं कि स्टैंडिंग थ्रो में क्या होता है, सीधे ही खिलाड़ी खड़े खड़े डिस्कस को फेंक देता है, बस हाथ को वो थोड़ा स्विंग कर लेगा फेंकने से पहले। और रोटेशनल थ्रो के अंदर क्या होता है, खिलाड़ी क्या करेगा, रोटेट करेगा अपनी बॉडी को, ठीक है, अपनी बॉडी को पूरा रोटेट करते हुए घूमते हुए फिर डिस्कस को वो जितनी दूर तक हो सके फेंक देगा। ये दो तरीके थे डिस्कस को फेंकने के लिए। अब इसके बाद इसके कुछ रूल हम देख लेते हैं। अब अब देखिए सबसे पहले Discus throw को कैसे फेंका जाता है।
अब खिलाड़ी यहाँ पर इंडिकेटर लाइन से कैसे भी वो, जैसे उसका नाम अनाउंस होगा, यहाँ पर वो एंटर कर जाएगा सर्कल में और खिलाड़ी सर्कल के अंदर से ही डिस्कस को फेंकेगा, तभी वो वैलिड माना जाएगा। और खिलाड़ी यहाँ पर खड़े होकर जैसे भी वो फिर अपनी पोजीशन लेगा, जो भी स्टाइल से वो डिस्कस को फेंकना चाहता है, चाहे वो खड़े खड़े यहाँ पर हाथ को स्विंग करके डिस्कस को फेंक दे, चाहे वो रोटेशन लेकर यहाँ पर डिस्कस को फेंक दे। लेकिन डिस्कस को फेंकते समय खिलाड़ी को ध्यान रखना चाहिए कि खिलाड़ी सर्कल लाइन को टच ना करे या सर्कल के बाहर उसका पाँव ना पड़े। अब क्योंकि यहाँ सर्कल पे रिम लगी रहती है तो खिलाड़ी जो है रिम के अंदर वाले भाग को वो टच कर सकता है, लेकिन उसके ऊपर टॉप वाले भाग पे वो टच नहीं कर सकता है। और डिस्कस को फेंकने के बाद यहाँ पर वो इसी सेक्टर एरिया के अंदर लैंड होनी चाहिए, इसी लाइन के अंदर। अगर वो यहाँ पर इसके बाहर लैंड करती है तो वो फॉल माना जाएगा और खिलाड़ी तब तक सर्कल को छोड़कर नहीं जा सकता जब तक कि डिस्कस लैंड नहीं करती है। अगर डिस्कस के लैंड करने से पहले ही खिलाड़ी सर्कल को छोड़ के चला जाता है तो वो भी फॉल माना जाएगा। और खिलाड़ी को हमेशा इस इंडिकेटर लाइन के पीछे से निकलना होता है सर्कल के बाहर, वो यहाँ इसके आगे से बाहर नहीं निकल सकता। अगर वो ऐसा करता है तो वो भी फॉल माना जाएगा। फिर उसके बाद नेक्स्ट देखिए कि हर एक खिलाड़ी को कितने कितने चांस दिए जाते हैं। इसमें भी हर एक खिलाड़ी को तीन तीन चांस दिए जाते हैं अगर खिलाड़ी आठ से ज़्यादा होते हैं, और अगर खिलाड़ी आठ या आठ से कम होते हैं तो यहाँ पर छः छः चांस हर एक खिलाड़ी को दिए जाते हैं। और फिर आठ टॉप एट जो खिलाड़ी रहेंगे बाद में उनको तीन तीन और चांस यहाँ पर दिए जाते हैं। अब हर फील्ड इवेंट के अंदर प्रैक्टिस ट्रायल या वार्म अप के लिए टाइम दिया जाता है, लेकिन जो थ्रोइंग इवेंट रहते हैं इसमें जो प्रैक्टिस ट्रायल रहते हैं वो किसी ऑफिशियल की सुपरविज़न के अंदर ही रहने चाहिए, क्योंकि इसमें क्या है सेफ्टी का कंसर्न रहता है। क्योंकि कोई भी खिलाड़ी अगर बिना किसी ऑफिशियल की देखरेख में शॉर्ट पुट फेंकने लग जाएगा, डिस्कस फेंकने लग जाएगा, जैवलिन, हैमर, इसमें क्या है किसी को भी चोट लग सकती है। इसीलिए इसमें सेफ्टी के रीज़न से ऑफिशियल की देखरेख में ही प्रैक्टिस ट्रायल दिए जाते हैं। और इसमें भी जो इक्विपमेंट होते हैं सभी फील्ड इवेंट के अंदर भी डिस्कस शॉर्ट पुट के अंदर खिलाड़ी जो है वो अपने जो इक्विपमेंट है यूज़ नहीं कर सकते, अपनी डिस्कस इसमें यूज़ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इसमें जो स्पेसिफिकेशन रहती है कितना इसका वेट रहेगा, कितना इसका डायमीटर रहेगा या इसकी रिम रहेगी, वो सारे जो है वो वर्ल्ड एथलेटिक्स की measurement के अकॉर्डिंग ही रहनी चाहिए। इसलिए जो ऑर्गेनाइज़र के द्वारा यहाँ पर डिस्कस दी जाएगी या किसी भी थ्रोइंग इवेंट के अंदर जो भी हमारे को इक्विपमेंट दिए जाएंगे उन्हीं के साथ में ही खिलाड़ियों को खेलना होता है।
और डिस्कस जो है वो एक ही हाथ से फेंकी जाती है। और खिलाड़ियों की सेफ्टी पर्पज़ की वजह से वो टेप लगा सकते हैं अपने हाथ में, लेकिन वो जो टेप है वो एक एक उंगली में लगनी चाहिए, जैसा हमने शॉर्ट पुट में पढ़ा था, इकट्ठे दो या दो से ज़्यादा उंगलियों को वो यहाँ पर टेप से नहीं बाँध सकता है खिलाड़ी। इसमें भी ग्लव्स का यूज़ नहीं किया जाता है। और कोई भी एथलीट सर्कल पे या अपने शूज़ पर कोई भी स्प्रे या कोई भी ऐसा सब्सटेंस नहीं डाल सकता है, सरफेस को वो रफ नहीं कर सकता, ऐसा करना अलाउड नहीं होता है डिस्कस के अंदर भी। और खिलाड़ी लैंडिंग एरिया के अंदर, लैंडिंग सेक्टर के अंदर भी अपना कोई पर्सनल रेफरेंस या मार्क यूज़ नहीं कर सकता है। लेकिन हाँ, खिलाड़ी अपने ग्रिप को बेटर करने के लिए कोई चौक या एडहेसिव या कोई भी सिमिलर जो सब्सटेंस है वो लगा सकता है अपने हाथ पर कंपटीशन के दौरान। फिर है अगर टाई होता है तो टाई ब्रेक कैसे होता है। अब इसमें देखिए क्या होता है डिस्कस में, अगर कोई खिलाड़ी सबसे दूर अपनी डिस्कस को फेंकता है बिना कोई फॉल किए, वो अगर सबसे दूर अपनी डिस्कस को फेंकने में सफल हो जाता है तब उसको यहाँ पर विनर माना जाता है। लेकिन अगर कोई दो खिलाड़ी सेम ही डिस्टेंस पर अपनी डिस्कस को फेंकते हैं, अगर उनके बीच में टाई हो जाता है तब उस टाई को ब्रेक करने के लिए क्या किया जाता है, इसमें क्या देखा जाएगा, सेकंड बेस्ट परफॉर्मेंस देखी जाएगी। जिसकी सेकंड बेस्ट परफॉर्मेंस रहेगी वो यहाँ पर विनर हो जाएगा। लेकिन अगर फिर भी टाई रहता है तो थर्ड बेस्ट परफॉर्मेंस देखी जाएगी। ये ऐसा ही चलता रहेगा जब तक विनर नहीं यहाँ पर मिल जाता है कोई। फिर अब है इसकी measurement कैसे ली जाती है। Measurement देखिए, इसमें हर एक वैलिड ट्रायल के बाद इमीडिएटली इसमें measurement ली जाएगी। इसमें दो ऑफिशियल रहेंगे जो कि यहाँ एक मेजरिंग टेप को पकड़ेगा और एक इस तरफ को पकड़ेगा और यहाँ पर वो measurement ली जाएगी। Measurement जो रिम की इनर साइड है यहाँ से measurement ली जाएगी। यहाँ पर इसका जीरो पॉइंट रहेगा और, और इस तरफ जहाँ पर भी डिस्कस सबसे पहले पड़ेगी, ठीक है, मान लीजिए यहाँ पर पहले डिस्कस पड़ी है, भले ही वो बाद में उछलकर दूर चली गई हो, लेकिन जहाँ सबसे पहले डिस्कस पड़ी है वहाँ पर measurement ली जाती है। और डिस्कस अगर इस सेक्टर एरिया के अंदर कहीं पर भी लैंड करती है तो ये एक वैलिड ट्रायल होगा, यहाँ पर बिल्कुल सही होगा, कोई भी फॉल इसमें नहीं होगा। अगर यहाँ लाइन के ऊपर डिस्कस पड़ती है तो ये यहाँ पर फॉल माना जाएगा, इसको मेजर नहीं किया जाएगा। और अगर इसके बाहर पड़ती है, सेक्टर के बाहर कहीं पर भी डिस्कस पड़ती है तो ये भी फॉल माना जाएगा, इसको भी मेजर नहीं किया जाएगा, इन सबको मेजर किया जाएगा। तो जैसा कि मैंने अभी पहले बताया, जीरो साइड मेजरिंग टेप की यहाँ पर रहेगी और सेंटर पॉइंट के अकॉर्डिंग मेजरिंग टेप को पकड़ लेंगे और यहाँ पर इस तरीके से इसकी measurement ले लेंगे और इस तरह से ही यहाँ पर और इस तरीके से ही इस यहाँ पर इसकी measurement ले लेंगे।
फिर है डिस्कस के अंदर भी Time Limitation होती है। इसमें भी एक मिनट का टाइम दिया जाता है। खिलाड़ी का जब नाम लिया जाता है उसके बाद उसके पास एक मिनट का टाइम होता है अपने डिस्कस को फेंकने के लिए। फिर उसके बाद इसके ऑफिशियल कितने होते हैं, इसमें भी देखिए सिंपली एक चीफ जज रहता है, दो इसमें measurement जज रहते हैं, एक स्कोरर रहेगा, एक टाइम जज रहेगा और एक अनाउंसर रहेगा। यह छोटे कंपटीशन के अंदर, जो बड़े इंटरनेशनल कंपटीशन होते हैं उसके अंदर दस या ग्यारह जजेस रहते हैं। जैसे कि उसमें देखिए चीफ जज रहेगा, ये सारे तो रहेंगे ही, measurement जज रहेंगे। इसके अलावा measurement जज के साथ एक जज रहता है जिसके पास क्या रहेंगे, दो फ्लैग रहते हैं, एक इसमें वाइट फ्लैग रहेगा, एक रेड फ्लैग रहेगा। अगर वैलिड ट्रायल होता है तो वाइट फ्लैग उठाएगा, अगर इनवैलिड होता है तो रेड फ्लैग उठा देता है। और एक जज रहेगा जो देखेगा कि डिस्कस कहाँ पर सबसे पहले लैंड हुई है, वहाँ पर क्या करेगा, प्रिज्म या एक छड़ी वहाँ पर जाके गाड़ देगा। फिर measurement जज वो जाके उसको मेजर करेंगे। एक जज स्कोरबोर्ड के लिए रहेगा, एक के पास क्या रहेगा, एथलीट का चार्ज रहेगा। और इसके अलावा और भी होते हैं, इसमें दस ग्यारह जजेस रहेंगे असिस्ट करने के लिए। I hope आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई होंगी। अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप मुझसे सोशल मीडिया पर भी जुड़ सकते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप तक आने वाली सारी नई वीडियो की अपडेट पहुंचती रहे।